तो row span के थूँट हम मर्ज ही तो करते हैं तो मर्ज करते हैं जब row span यूज करते हैं तोहों मर्ज करते हैं और जब काल करते हैं तो कालम को मर्ज करते रिकषि के आपको मैं एक EXEMPLE दिखाऊं कि questa पर हमाएप तर्फ तेभल आस में टेबल दिया वाई विसके तूर में आपको इसेमिनार का ताइम टेबल में तौ अब देखें यहां पर इस तरह से seminar बनता है अगर मैं इसको एक एक row बनाऊ तो फिर क्या होगा ये एक एक row बनता रहेगा नीचे वाली रोज खाली आ जाएगी ठीक है तो मैंने का भाई डे बताना है और यहाँ पर मैंने seminar की यहाँ पर मेरे पास इस column के अंदर days आ रहे हैं ठीक है यहाँ पर schedule आ रहा है कि भाई पर seminar है seminar start over begin और end ठीक है अब यह देखें schedule जो है यह आपके पर merge किया गया है क्यों merge किया गया है अगर इसको merge नहीं करते तो side में खाली column आती ठीक है तो आप कहाँ पर आपको देखें आपको table दिया जाएगा तो आपको structure दे दिया गया आपने का इस structure को follow करना है तो इस structure को follow करते रही ही आप design करेंगे तो आपने का इस structure के अंदर मुझे तो यह चीज इस तरह से लग रही है तो फिर आप यहाँ पर आके उसको क्या करेंगे correct करेंगे correct कैसे करेंगे आप इस तरह से correct कर सकते हैं कि भाई आप पहले देखेंगे अब ये बनाना कैसे है आप पहले counting स्टार्ट करें क्या करें counting जैसे कि आपने कहा कि भाई मेरे पास ये एक column है पहले columns को कांट करें किसको कांट करें one column second column third column fourth column total columns कितनी है मेरे पास यहाँ पर four है कितनी है four आप बोलेंगी तीन है आपको कितनी columns नदर आ दी है अब फोर है ठीक है देखे four क्यों है क्योंकि यह begin और end भी एक अलग-अलग column है ठीक है अगर तो एक, दो, तीन टोटल कितने आ रहे Oo। हम बिंगद और एंड को भी तोaround कर रहे हैं तो बिंगिन और एंड भी हमारा क्या है कॉलम है। इस वजसे हम ने Gण्ड कॉलम कितने आ रहे चले मुझे मुझे बता है। रोज कितनी है सिंदर फॉर है उत्क और हो रहे हैं पदा है यह गया है यह तो घलती की है ढों यह से और यह मिंदीन और यह सो यहां तक बैब इनको अलग रहता तो 9 है पके वांट रोज कितनी आ रिया है नाइड है वाली हम पर सब्सक्रेट स्सिह तो оруж होता है कितनी कॉलम से और कितनी रोज है सेमिनार में वन कॉलम इन और उसके बांट और यह हुआ हो रोगाई जाय आईए तो इसको तो किसको नहीं काूंट करेंगे यह जितनों में 2 TV उसको गांट करेंगे तो हमने 3 x 5 तीक favorit यही पर आ जाते हैं 5 के बादthis 8 और 9 तो जो जितना Eating divided बता हैं जितनी डीजन हुई रही हैं जहां नियुक्त करते हैं और फिर फुर्दर आगे चलते हैं तो अगर यहीय में इना चाहते हैं तो आप किस तरह से बनाएगे तो मैंने जैसे आपको तोटल रोस कितनी आ रही है हमाई पास 9 आ लिए ना तो मैं इसको यहां से कॉपी करता हूँ और नई फाइल बना रहा हूँ HTML की और उसके अंदर मैं इस सब को भी मिटा दूँ और उसके बाद हम इसको समझने ही कोशिश करते हैं आहने कि टी कैसे ना तो हम यहा से ये वाले टेबल को नीचे वाला जो अवाले कोई यह चे इसमें करता हूं यह बना वा ना उसको मैं करता हूं वेमूंफ तो सब्स हांग्यों कि कॉलम्स कॉंट की थे नदे चार कॉलम्स दी ना तो यहां पर हमां आने चाहिए यांपर को आने चाहिए तो हमने यहां पर S toughest of All यहां पर आकर पुल दिया और मैंने के दिया अच्छ अब explorer हैँ पहले तो मैं इसको सेफ कर यह पर आकर आपके पास क्या रहा है कि यहां पर फिर्स्ट प्रो गोसे हैं फास्त फिर्स्ट रो में आपके पार कि इस सेमिनारी लिखावा रहा है पर आपने तो यहां पर बुला कि चार कॉलम हैं आपने कितने बोले चार कॉलम है पर पहले कॉलम में आपके पास एक और चीज भी लिखी वी आ रही है डे भी लिखावा आ रहा है अब अगर अपना अप हेडर सेक्शन देखें तो आपका जो हेडर पार्ट है जिसके अंदर इस केजूल आ रहा है टॉपिक आ रहा है बिगनेंड आ रहा है यह टोटल ठी रोज हैं तो पहले हम यह तीन रोज बनाते हैं और देखते क्या रिजल्ट आता है सिर्फ समझने के लिए फिर उसको हम सेट करेंगे तो हमने का हमारे पास टोटल कितने कॉलम से चार एन तो हम लाज़ी बात है जब टी यार यूज़ कर रहें तो टीडी के अंदर हमाँ पचाचार कॉलम्स बनाने पड़ेंगे तो हमने यहां पर पुल दिया है लेट से यहां पर लिखा हूँ आएगा सेमिनार अब मैंने का कि मेरे पास पॉटल 3 रोज ती कॉपी किया पेस्ट किया यहां पर हागे मैं करता हूँ इसको पेस्ट और नव मैं यहां पर आकर इसको कर लेता हुँ यहां से टेबल वन को रन तो यह भी टेबल वन आ रहा है में ना देखरें हैं यह उस तरह आउंकत तो यहां पर रोज में डिवाइड किया हुआ है यानि जहां पर यह रोल नंबर लिखा हुआ आ रहा है ना इसके नीचे वन और टू नहीं आना चाहिए इसको पूरे ने लेना लेखे दिवेजन करोंट बाना आप यहां से जाएंगे और यहां पर जाके पहले कॉलंब यहां पर मेरे पास आएगा क्या लिखा वायेगा लिखा वायेगा यहां और यहां पर मुझे यूज़ करना है row span क्या करना है और row span उचकंड मुझे कितना करना है 3 करना है तो जब मैंने रो इस्पेऍन किया चाहर रो इस्पेऴल के साथ-साथ आप यहां पर देखें तो यहां पर seminar एक ही लाइन में लिखावा नजर आ रहा है तो seminar में आपने किया हुआ है टोटल कितने columns थे चार थे न एक column to day वाला हो गया बाकी तीन columns किसने ले लिए seminar न है तो आप यहां से यह जो दो H आरें TH इनको करेंगे remove और आप बोलेंगे कि यहां पर अब मुझे apply कर करना है हमें three कितना करना है तो अब आप देखिएगा जब मैं इसको refresh करता हूं तो हमाएं पास पहली वाली राइन हमारी सेट हो गई बटबीपी आप देख रहे हैं कि नीचे कोई मसला आ रहा है नीचे क्या रहा है प्रॉग्लम आ रहा है इसको भी हम सेट करेंगे तो हमा कितने कॉलम्स लिये हैं कितने कॉलम्स लिये हैं और टॉपिक ने कितने कॉलम्स लिये हैं एक लिया है तो आप यहां पर आके अब आप अपनी सेकेंड रो में आएंगे क्योंके जो आपने स्केजूल वाला काम और टॉपिक वाला काम किसके अंदर किया है सेकेंड कॉलम के अंदर गिया है तो आप अपने second row के अंदर आके बुलेंगे कि भाई यहां पर मुझे डे पे तो कुछ नहीं दिखाना उसके बाद क्योंके देखें second column जो start होगी ना वो वो इसको skip करेगी क्योंकि यहां row span होगी वो start ही यहां से होगी second row जो है यहां से start हो रही है तो आपने का कि मेरे पास यहां पर लिखावाए schedule ठीक है और schedule के साथ लिखावाए topic क्या लिखावाए topic तो अभी मैं इसको करता हूँ यहां से remove और अभी हम कुछ result लेखते हैं तो अभी हमाएं पास कुछ इस तरह का result आ रहा है तो अब हमें इसको set करना है इसको arrange करने के लिए आपने यहां पर जाके देखा कि मेरे पास यहां पर schedule जो है वो दो कितने रहा है columns दो columns ले रहा है और topic columns में divide नहीं है वो क्या ले रहा है वो क्या ले रहा है वो दे रहा है तो अब आप इस line के अंदर आकर बोल देंगे कि हमारे पास यहां पर तो call span हो रहा है कितना तूका और नीचे वाले में topic वाले में है क्या हो रहा है row span हो रहा है और row span कितना हो रहा है वो भी two है तो आप देखते हैं refresh करते हैं set हो गया यहां पर बट अभी यह सही नहीं आ रहा है अब इसको सही लाने के लिए अभी फिलाल मैं यह वाली row को करता हूं खतम है यह row मैंने की खतम और इसको अभी करते हैं refresh तो अभी बिल्कुल accurate आ रहा है आ रहा है ना मसले उतना पार्ट तो बन गिया हमारा seminar आ रहा है seminar के बाद schedule आ रहा है schedule के बाद क्या आ रहा है topic आ रहा है अब आते हैं हम अपकी तीसरी row की दरस तो तीसरी row में हमने क्या कि हुआ है तीसरी row के अंदर हमाँ पास देखें एक यह आएगा begin and और उसके बाद यहां पर क्या आना चाहिए topic के लिए खाली छोड़ दें तो हमारी तीसरी row के अंदर सिफ दो ही आपके पास क्या बनेंगे TD बनेंगे यहां से आप बाकी TD को remove कर देंगे यहां पर आप क्या लिखेंगे यहां पर आप लिखेंगे begin और यहां पर आकर आप क्या लिखेंगे और इसको जाकर आप करें सेफ और रिफ्रेश करें तो बिल्कुल एकुरेट आगे डिजाइन तो बसक्त हमारा header पार्ट तो बन किया आप इसके नीचे तो सिंपल काम है के लिए बताया था ना एट्रिब्युट यूज करते हैं दे करका ना देना है लिटाया है ना यह सकते होड़ाइँद देर渟 कर आदर आपने सुर्ट रूम डीपनाइस टीड आगल मैनर उजर आप टीड़े टा हॉरिज़ोन्टल एंध व्रेंग, बुस्ट लीच एपरतिकली आपकॉरुडिक सब्सक्राइब तो जैसे हमने देखा है कि टेबिल की मदद से हम डेटा को और्गिनाइज कर सकते हैं अपना अंदाज होता है यूजर को डिखाने का इस पॉप आपके पास आप साइन आप कुछ पॉप आजाता है यूजर को डेटा दिखाया जाता है तो आपके पास पहले क्या होता था कि पहले आपके पास क्या यूज होता था पहले आपके पास टेबिल्स यूज होते थे वेफसीड्स बनाने के लिए क्या यूज होते थे टेबिल्स यूज होते थे बट आज कल आपके पर टेबिल्स य पर इन दी एंड यह हमें समझ तब आएगा जब हम प्रैक्टिकल करके देखेंगे क्योंकि डिफ का जो रिजल्ट है वह आपको तब तक विसिबल नहीं होगा तब तक आप उसके उपर आपके पास क्या होता है कि पूरी की पूरी वेबसाइट पहले वह आपकी टेबिल्स पर बन जाती जैसे कि मैं आपको इसका ओवर्व्यू देता हूं तो हम यहां से जाते हैं पेंट के अंदर यह हमारा अब देखें हो सकता हमाएं पर कुछ वेबसाइट है यह आप समझें कि पूरा का पूरा मेरा पेज है वेबसाइट है यह मेरी अब इस वेबसाइट के अंदर मुझे का करना है मुझे कुछ इस तरह का काम करना है कि मेरे पास यहां पर एक इस तरह से लाइन आरी है ठीक है होता है ना websites के अंदर तो आपने कब एक line कुछ इस तरह से आ रही है और एक line कुछ इस तरह से आ रही है और एक line कुछ इस तरह से आ रही है so now you can see that this is a layout for a website ठीक है आप table की मदद से यह layouts बना सकते हैं अगर हम इसको table की तरह approach करें तो table के according अगर हम देखते हैं so first one first we have how many columns here कि हमाँ पर कितनी columns है तो basically यहां पर हमाँ पास अभी दो ही columns है दो columns है और rows हमाँ पास जादा है अगर हम rows count करें तो we have total four rows available in this particular example तो अगर हमें table structure से website बनानी है और हमने यह भी देखा गया हम width और height भी set कर सकते हैं table की तो width और height की मदद से हम table की क्या कर सकते है height भी set कर सकते हैं और पूरा तो पूरा आप इस तरह समझें कि यह पूरा आपके पास एक web page है अब यहां पर हो सकता है इस part के अंदर आपके पास कोई logo आ रहा हो यहां पर आपके hyper links आ रहे हों about ठीक है यहां पर आपके कुछ और further links आ रहे हों यहां पर आपके पास website का content आ रहा हो कुछ लिखावा हो यहां पर आपके पास कुछ images वगेरा आ रही हो और यहां पर आपकी website का footer आ रहा हो तो आप क्या अगर सकते हैं by using table you can draw this easily अगर आप table structure use कर रहे हैं और अगर आप अपनी website को table के ऊपर design कर रहे हैं तो आप table पे रहते हुए भी यह design कर सकते हैं but but now we don't use table ठीके आजकल हम tables को use नहीं करते क्योंके tables के अंदर अपने ही कुछ problems आते हैं और वो responsive नहीं हो पते हैं या बहुत सारे अपने problems होते हैं जिसकी वाज़ा से हम table को skip करते हैं और table की जगा layout के लिए जो हम use करते हों क्या है आपके पार डिफ यूज़ करते हैं